Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हूँ सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप लोग जानते हैं कि गर्म पानी के कितने फ़ायदे होते हैं। हमें वैसे गर्म पानी ही पीना चाहिए ज़्यादातर से, और गर्म पानी के बहुत फ़ायदे होते हैं। उनमें से एक है ये देखिए, मैं क्या करती हूँ, मैं जब भी कोई भी खाना बनाती हूँ, दाल सब्जी में उसमें गर्म पानी डालती हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मेरी लौकी की सब्ज़ी बन रही है कुकर में, और उसमें मैंने गर्म पानी डाल दिया। अब मैं इसमें एक सीटी लगाऊंगी, इसमें हमारे गैस की भी बचत होगी और इससे क्या होगा, खाना भी बहुत स्वादिष्ट होता है। जैसे हम दाल को छौंक लगाते हैं तो ठंडे पानी के बजाय हम गर्म पानी डालें तो इससे खाना मतलब जल्दी भी बन जाता है और इसमें अलग ही टेस्ट आता है, बहुत स्वादिष्ट होता है खाना। तो आप लोग जब भी खाना बनाएं तो गर्म पानी का ही यूज करें। फिर देखिए, और यहाँ पे जो हमारे पुराने टूथब्रश होते हैं ना, इनके फ़ायदे देखिए कितने हमें जो है फेंकने से अच्छा ये है कि हम इन्हें रखें और कितने यूजफुल होते हैं। ये देखिए, ये बच्चों का एक ब्रश था पुराना, और इसको मैंने गर्म पानी में गर्म पानी करके कुछ देर तक एक भिगोने में छोड़ दिया था। इसमें जो भी जम्स होते हैं ना, एकदम साफ़ हो गया था ब्रश गर्म पानी से धोने के बाद। फिर ये देखिए, जो प्रेशर कुकर का ये ढक्कन होता है, इसे हम साफ़ करते हैं, लेकिन कभी क्या होता है कि जैसे दाल की सीटी आ गई, दाल इस पर उबाल आ गया, तो ये इसकी जो सीटी है या इसको अच्छी तरह से हम स्क्रब से जो बर्तन धोने का होता है उससे साफ़ नहीं हो पाता है। तो इस तरह से पुराना जो ब्रश होता है उस पर हम जो भी बर्तन धोने का साबुन होता है विम बार, उस पर लगा के और अच्छी तरह से एकदम से अंदर तक ये साफ़ हो जाता है। ये देखिए, मैंने ये कुकर का ढक्कन अभी धो लिया है और इसके बाद मैं इसको जो ये रबड़ है इस पर इसको भी निकालूंगी, इस साइड से भी इसको साफ़ कर लूँगी, एकदम साफ़ हो जाता है। ये देखिए, तो बहुत यूजफुल होते हैं जो पुराने ब्रश होते हैं ना। जो मेरी सिलाई मशीन है उस पर भी धूल, बहुत सारे जम्स, धूल लगी होती है, तो मैं उसी से साफ़ करती हूँ। और ये देखिए, ये भी बहुत गंदा हो रखा था गैस चूल्हे का, तो ये भी मैंने इससे ब्रश से ही साफ़ किया। <clears throat> और ये जो हमारे टैप होते हैं, इनमें भी जब हम बर्तन धोते हैं तो छिट्टे पड़ जाते हैं और बहुत गंदे हो जाते हैं, विम बार के छिट्टे छिट्टे हो जाते हैं, तो बहुत गंदे से दिखते हैं। तो हम कितना भी साफ़ करें लेकिन इतना ज़्यादा नहीं चमक पाते। तो इसी ब्रश से मैं इस पर विम बार लगा के इसको अच्छे से पहले क्लीन कर लूँगी, उसके बाद मैं इसको पानी से साफ़ कर लूँगी, एकदम चमक जाते हैं इससे। और जैसे ये सिंक एरिया है, सिंक एरिया में भी हम बर्तन धोने के बाद साफ़ करते हैं तो जो इसके कोने हैं ना सिंक के, ये बिल्कुल साफ़ नहीं हो पाते हैं। पानी में जैसे पानी के दाग से पड़ जाते हैं, सफ़ेद सफ़ेद से पानी में चूना होता है ना, तो एकदम क्लीन नहीं हो पाता है सिंक एरिया भी। तो इस बर्फ़ से जो ब्रश है इसे अब देखिए मैं इसके कोनों में भी करूँगी। तो यहाँ पे वीडियो थोड़ा आगे पीछे हो गई थी, देखिए। अब इस ब्रश से मैं एकदम इसको क्लीन कर दूँगी।
ये देखिए बहुत यूजफुल होते हैं ये जो पुराने ब्रश होते हैं ना, अभी एकदम से साफ़ हो जाएगा क्योंकि मैंने कुछ टाइम पहले से इसको पानी में भिगो के रखा था। जैसे दूध उबल गया था उसके बाद ये पूरा ख़राब हो गया था। दूध उबलने के बाद इस तरह से हालत हो जाती है हमारे गैस की। तो गैस को मैंने साफ़ कर लिया था और इसे मैंने यहाँ पे डाल दिया था पानी में। ये देखिए मैंने इसको साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैं सिंक एरिया को भी साफ़ कर लूँगी। तो दोस्तों ये देखिए अभी कितना साफ़ हो गया है हमारा ये टैप और सिंक एरिया भी बिल्कुल साफ़ हो गया है। ये वीडियो मैं रात के टाइम की बना रही हूँ, सात साढ़े सात बजे का टाइम है और किचन में थोड़ा लाइट तेज़ नहीं है इसलिए थोड़ा ऐसा धुंधला सा दिख रहा है। और अभी फ्रेंड्स देखिए मैं एक tips और ट्रिक आप लोगों के साथ जो शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही यूजफुल है। और ये भी नाइट का ही टाइम है क्योंकि मुझे वीडियो बनाने का ना बिल्कुल भी दिन में टाइम नहीं लगा। अक्सर हम जब रोटियां बनाते हैं तो उसके लिए सूखा रोटियां बेलने के लिए सूखा जो आटा यूज करते हैं अलग से, तो वो इधर उधर गिर जाता है, उसे फेंकने से अच्छा मैं एक बर्तन पे रख लेती हूँ। तो ये रोटी बेलते समय का आटा है, ये मैंने इसमें डाल दिया और इस एक चम्मच मैंने इसमें नमक डाला, थोड़ा सा विम बार और इस सबको मिक्स करके अब मैं देखिए क्या कर रही हूँ। जो हमारे तांबे के लोटे या जो भी बर्तन होते हैं तांबे के ना, ये बहुत गंदे हो जाते हैं, तो इसी आटे की मदद से हम इसको जल्दी से बहुत कम समय में हम इसको साफ़ कर सकते हैं। देखिए मैंने मिक्स कर लिया था। अब मैं इस जो तांबे का लोटा है इसको साफ़ कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा गंदा, मैंने काफ़ी टाइम मतलब बहुत महीने हो गए जो तांबे के बर्तन थे वो साफ़ नहीं किए और कुछ अभी और भी हैं, बस दो बर्तन मैंने साफ़ किए, बहुत लेट हो गई थी। अभी देखिए आप इससे जो है कितनी जल्दी साफ़ हो जाएगा। तो मैं इसको इस तरह से हाथ से ही रगड़ूंगी, मतलब जो स्क्रब होता है उससे नहीं, हाथ से ही मैं इसको साफ़ कर रही हूँ। देखिए लोटा अभी कितना गंदा सा था और अभी एकदम साफ़ हो गया है। ये देखिए अब इसके बाद मेरे पास जो जग है पानी का, मैं उसे भी साफ़ कर लेती हूँ। अब इस पे और है बचा हुआ जो मैंने आटा और नमक विम बार मिक्स किया था ना, वो अभी और है बचा हुआ, तो मैं जग को भी साफ़ कर लेती हूँ। वैसे डिनर बनाने का टाइम हो रहा था तो मैंने सोचा मैं ये काम कर रही हूँ तो इसे पूरा कर ही लेती हूँ। ये देखिए कितना गंदा लोटा कितना चमक रहा है और जग देखिए क्या हालत हो रखी है इसकी। तो मैं इसको भी फटाफट करके साफ़ कर लेती हूँ। पहले मैं इसका ढक्कन साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद जग को भी साफ़ कर लेती हूँ। तो ये वाली tips आप लोग भी आजमा के देख लीजिएगा।
तो इसे मैं स्क्रब से साफ़ कर लेती हूँ। जग की तो बहुत ही हालत ख़राब हो रखी थी, तो देखिए कितनी जल्दी साफ़ हो रहा है ये। तो इसका ढक्कन एकदम न्यू सा लग रहा है और इसके बगल में जग रखा हुआ है, इसकी हालत देखिए कैसी है। तो फटाफट करके मैं इसको भी अभी साफ़ कर लेती हूँ, लग नहीं रहा कि इसी का ढक्कन होगा। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल घंटे को ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और ये देखिए इतनी जल्दी साफ़ हो रहा है ना। तो देखिए गाइज मैंने इसे मांज लिया, उसके बाद मैं इसको साफ़ कर रही हूँ। तो बहुत कम टाइम में मैंने वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं की है, कितनी जल्दी से ये साफ़ हो गया है। तो आप लोग ये ट्रिक आजमा के देखिएगा, इससे तांबे के बर्तन बहुत जल्दी साफ़ हो जाते हैं। ये देखिए कितना साफ़ हो रहा हो गया है, जबकि मैंने बहुत जल्दबाजी में ये काम किया। तो लोटा भी हमारा एकदम क्लीन हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी आप लोगों को। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए नाइट का टाइम है, इतना मतलब साफ नहीं दिख रहा है, किचन में लाइट कम है, फिर भी आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल न्यू जैसा लग रहा है ना। तो एक लाइक तो बनता है। तो चलिए गाइज मिलेंगे जल्द ही आप लोगों के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, गुड नाइट।